Hello friends, welcome back to my channel learnwithgunn. So friends, आज हम पढ़ने वाले हैं IFRS के बारे में। IFRS stand for International Financial Reporting Standard. इसके अंदर हम पढ़ेंगे आज इसका Meaning क्या होता है, कि IFRS Kya hai, इसकी history कि ये कब आए, एंड then इसके बेनिफिट्स, कि इसके बेनिफिट्स क्या है IFRS के, and then convergence of Ind AS with IFRS। एक ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जनरली जो एग्जाम में इससे क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं कि कन्वर्जेंस का जो बेनिफिट है Ind AS और IFRS का वो क्या है। सो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। IFRS इसके बारे में एक जो इंट्रोडक्टरी वीडियो थी वो Accounting Standard के बारे में, अगर वो हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। सो फ्रेंड्स आप वो देख लीजिएगा। जस्ट उसके बारे में आपको ब्रीफ बता दूं कि देखिए, हमें अकाउंटिंग प्रिंसिपल की कुछ ज़रूरत थी, पूरे वर्ल्ड को ज़रूरत थी कि हम जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उसके ऊपर हम किस तरीके के रूल अप्लाई करें, किस तरीके से हम उन्हें बनाएं और किस तरीके से प्रेजेंट करें। ठीक है, तो हमें कुछ जनरली जो प्रिंसिपल्स होते हैं उनकी ज़रूरत थी। सो, इसलिए सबसे पहले यूके और अदर कंट्रीज़ ने मिलकर बनाए थे IAS, जिसे कहा जाता था इंटरनेशनल Accounting Standard. Then हमने जो इंडिया ने बनाए, क्योंकि देखिए वो बाहर यूके और अदर कंट्रीज़ ने बनाए थे, तो हमने IAS को देखते हुए बना दिए थे अपने Accounting Standard, AS बना दिए थे हमने। ठीक है, लेकिन 2001 के अप्रोक्स IAS को जो बाहर की कंट्रीज़ थी उन्होंने अपग्रेड कर दिया था, एंड then upgrade करने के बाद उन्होंने बना दिए थे IFRS। ठीक है, IFRS बना दिए थे उन्होंने। Then अब जब बाहर की कंट्रीज़ ने अपने सिस्टम को अपग्रेड किया, अपने जो प्रिंसिपल्स हैं मतलब उन्हें अपग्रेड किया, सो हमें भी उसे अपग्रेड करना ज़रूरी था। सो हमने भी Accounting Standard की जगह हम ले आए अपने Ind AS। ठीक है, Ind AS हम जो है वो ले आए। जस्ट सो यही एक ब्रीफ स्ट्रक्चर था, इन चारों में कोई कंफ्यूजन ना रखें आप, इस तरीके से ये आए। अब इसका मतलब ये नहीं है कि जब आप दो जो हम न्यू थिंग्स ले आए जैसे कि IFRS या Ind AS, तो पहले वाली चीज़ें कहीं अप्लाई नहीं होती, ऐसा नहीं है, क्योंकि बहुत सारे एरिया ऐसे हैं जिसके लिए Accounting Standard तो हमने गिवन है लेकिन Ind AS जो है वो गिवन नहीं है। सो यानी कि कुछ अगर ऐसे एरियाज़ हैं तो उसके ऊपर Ind AS जब अप्लाई नहीं होता तो वो Accounting Standard के रूल्स ही अप्लाई होंगे। इसलिए प्रेजेंट पे हमें Accounting Standard and Ind AS दोनों को ही पढ़ना ज़रूरी है। ओके सो फ्रेंड्स, अब हम स्टार्ट करते हैं IFRS के बारे में। IFRS जो हमें पता ही है, International Financial Reporting Standard. So इसके नेम से पहले हम इसका Meaning जानते हैं कि क्या है। देखिए, इंटरनेशनल, इंटरनेशनल आपको पता है इंटरनेशनल का Meaning होता है क्योंकि जो कि यूनिवर्सली एप्लीकेबल हो, international which is universally applicable. Next है फाइनेंशियल का मतलब क्या होता है, रिलेटेड टू द फाइनेंस, जो फाइनेंस से रिलेटेड हो। Then third reporting, reporting करने का मतलब क्या होता है, to prepare report in a set format, set format में जो रिपोर्ट आप प्रिपेयर कर रहे हैं उसका एक डिफरेंट फॉर्मेट हो। देन स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड का मतलब क्या होता है, सेट करना कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस या फिर जो ऑलरेडी सेट है आपके रूल्स उन्हीं के अकॉर्डिंग वर्क करना, वो हो जाते हो स्टैंडर्ड। सो ये हुआ आपका IFRS टर्म जो फोर वर्ड्स लिए गए हैं इनके कॉम्बिनेशन से बनाई गई, तो इन फोर वर्ड्स का मतलब ये हुआ। नेक्स्ट अब हम पढ़ते हैं इसका Meaning. देखिए Meaning क्या है IFRS का। IFRS are the accounting standard developed by IASB। किसने बनाए थे ये? IASB ने बनाए थे। इंटरनेशनल Accounting Standard जो बोर्ड है उसने बनाए थे। इससे पहले जो कि IAS थे, इंटरनेशनल Accounting Standard, उसको किसने बनाया था? IASC ने, इंटरनेशनल Accounting Standard कमेटी ने। पर ये जो कमेटी थी इसको रिप्लेस कर दिया था इस बोर्ड ने। अब जब ये बोर्ड आया तो उसने इनको अपग्रेड करके IFRS बना दिए। ओके, देन अब आप देखिए दे मेक टेन प्रिंसिपल्स। इन्होंने जो IFRS स्टार्टिंग में जो बनाए थे ये टेन बनाए थे and that principle is called IFRS। तो जो प्रिंसिपल्स IASB ने बनाए या जो प्रीवियस से उन्हें अपग्रेड किया उन्हें IFRS कहा गया। टेन इन्होंने उस टाइम पे इशू किए थे and in current they are the sixteen IFRS and then ये प्रेजेंट में जो है ये सिक्सटीन जो है IFRS है। ओके, सो ये हुआ इसका Meaning. नेक्स्ट आप Meaning और क्लियर करते हैं, देखिए क्या है इसका meaning. IFRS is a set of accounting standard developed by an independent not for profit organisation called IASB। So IFRS Kya hai? सिंपल सी बात है, ये Accounting Standard है जिसको किसने बनाया है? जिसे IASB ने बनाया है, जो कि एक नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है और एक इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन है। नेक्स्ट क्या कहते हैं IFRS के बारे में कि इसने रिप्लेस किया था IAS को, यानी कि पहले जो इंटरनेशनल Accounting Standard चलते थे उसको इसने रिप्लेस कर दिया। ऑल राइट, नेक्स्ट देखिए और क्या कहते हैं IFRS के बारे में। IFRS design as a common global language, ये एक तरीके की कॉमन ग्लोबल लैंग्वेज थी फॉर बिजनेस अफेयर्स के लिए, so that company accounts are easily understandable. एक तरीके से IFRS को जब अप्लाई किया गया सारी बाहर की कंट्रीज़ में ये था, सो हम ताकि उसको ईजिली अंडरस्टैंड कर सकें इसलिए IFRS बनाए गए। ओके, सो ये हुआ IFRS के Meaning के बारे में। अब जान लेते हैं थोड़ी सी इसकी history की बात कर लेते हैं। वैसे ऑलरेडी हम ब्रीफ में पढ़ चुके हैं, बट स्टिल IASC जो था, यानी कि IASC ने क्या बनाए थे? IAS। सो उससे इसलिए IAS इस्टेब्लिश हुआ था 1973 में through an agreement by professional body UK, USA, Canada, France, Germany. मैंने बताया ना कि जो इंटरनेशनल Accounting Standard थे वो UK and other companies, other countries ने जो बनाए थे। तो देखिए कौन कौन सी थी, UK, USA, Canada, France, Germany, Japan, Australia, Mexico, Netherland and Ireland. इन सब के प्रोफेशनल्स एक साथ हुए, उन्होंने अपनी एक प्रोफेशनल बॉडी बनाई और सब आ, क्या बना दिया उन्होंने, IASC, एक कमेटी बना दी। ठीक है, लेकिन इस कमेटी को 2001 में रिप्लेस कर दिया किसने, IASB ने रिप्लेस कर दिया। IASB stand for International Accounting Standard Board. It revise principle from 41 to 29। पहले ये फोर्टी वन थे, देन ट्वेंटी नाइन हो गए, ठीक है। एक आप करंट पे भी इसके नंबर जो है ये कुछ चेंजेस अगर हो तो आप एक बार अप टू डेट हो जाइएगा एंड देन चेक कर लीजिएगा इसके नंबर्स को। The standard given by I A S P is called I F R S. तो जो आई ए एस पी ने जो स्टैंडर्ड दिए उसे IFRS कहा गया। ओके, सो ये हुआ इसकी history के बारे में। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि बेनिफिट्स क्या हैं आपके IFRS के। सो देखिए IFRS जब लाया गया तो उसके क्या बेनिफिट्स हुए थे। सबसे पहला जो बेनिफिट था कि हार्मोनाइजेशन इंटरनेशनल लेवल। देखिए जब IFRS लाया गया था तो यानी कि पहले वाले जो स्टैंडर्ड थे वो अपग्रेड हो गए थे और हमने भी और हमने भी जो स्टैंडर्ड बनाए थे वो उनको देख के ही बनाए थे। सो इससे क्या हुआ, हार्मोनाइजेशन हुआ था बहुत सारे लेवल पे। The next useful are those companies who deal in various countries. एक अब देखिए बाहर की सारी कंट्रीज़ हैं जिस जो हमने इतनी सारी कंट्रीज़ के नाम लिए, उनमें सब में जो था वो IFRS जो है वो फॉलो होने लग गया। यानी कि अब कोई भी पर्सन है अगर वो यूके में डील करता है और अगर वो सपोज़ कीजिए वो कनाडा में कर रहा है, फ्रांस में भी कर रहा है, सो सबके जो फिनेंशियल स्टेटमेंट को बनाने का वे है वो सेम है। सो उससे उसको कितना बेनिफिट होगा कि उसे हर कंट्री को डिफरेंट जो स्टेटमेंट है, जो स्टैंडर्ड्स है उसको नहीं पढ़ना पड़ेगा। सो इससे क्या हुआ कि उन कंट्री उन कंपनीज़ के लिए बहुत ईजी हो गया जो कि एक कंट्री नहीं बल्कि बहुत सारी कंट्रीज़ में वर्क करती थी, ठीक है। तो ये इसका एक सबसे बड़ा बेनिफिट यही था। इससे क्या हो गया, ईजीनेस आ गई आपके क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शन में, जिससे कि इकोनॉमी की ग्रोथ होने लगी, ठीक है। कि जो स्टैंडर्ड थे बाहर के कंट्रीज़ के वो सेम थे। देन देखिए दो कंट्रीज़ की जो कंपनी है उन कंपनीज़ के अकाउंट्स को कंपेयर जो करना था वो काफ़ी ईजी हो गया। नेक्स्ट देखिए वर्ल्ड ट्रेड वो काफ़ी ईजी बन गया क्योंकि सबके सेम स्टैंडर्ड थे तो वर्ल्ड ट्रेड ईजी बन गया था इस तरीके से। Having one accounting system would be easy for both company and investor. जब अकाउंटिंग सिस्टम एक आ गया तो इन्वेस्टर के लिए भी काफ़ी ईजी था और कंपनीज़ के लिए भी, बिकॉज अब एक कंट्री का जो इन्वेस्टर है वो दूसरी कंपनी की जो कंट्रीज़ है उसमें भी इन्वेस्ट कर सकता है, दूसरी कंट्री की जो कंपनीज़ है ओके उसमें इन्वेस्ट कर सकता है। तो नेक्स्ट देखिए कुछ बेनिफिट्स जो एम एन सीज़ को हुए थे IFRS के आने के कारण। सबसे पहला देखिए मर्जर एंड एक्विजिशन काफ़ी ईजी बन गए थे कि अब दो जो कंपनी है वो ईजिली मर्ज हो सकती थी डिफरेंट कंट्रीज़ के भी। Next access easy to multinational fund. अब मल्टीनेशनल फंड को यानी कि फॉरेन कैपिटल को अट्रैक्ट करना काफ़ी ईजी हो गया था उनके लिए और जो ट्रेड था वो ईजी बन गया था, trade becomes more easier. So ये कुछ बेनिफिट्स थे जो कि एम एन सीज़ को हुए थे। नेक्स्ट देखिए अब हम बात करेंगे convergence of Ind AS यानी कि जो कि इंडियन Accounting Standard है विद IFRS. सो देखिए कन्वर्जेंस का क्या मतलब हुआ। कन्वर्जेंस देखिए मैंने आपके लिए हिंदी में लिखा है काफ़ी, जिससे ईजिली आपको समझ आ जाए। कन्वर्जेंस का मतलब होता है एक रूपता, हिंदी में इसको कहते हैं एक रूपता या समरूपता, यानी कि बिल्कुल सेम टू सेम होना, उन्हीं के अकॉर्डिंग आप काम कर रहे हैं। इसका मतलब है कि अपने Accounting Standard बनाओ आप, बट IFRS के जैसा। अब बाहर की कंट्रीज़ थी, उनके पास पहले जो थे वो आई ए एस थे, उन्होंने अपग्रेड करके IFRS लिया है। सो इंडिया क्यों पीछे रहता? इंडिया के पास जब अपने Accounting Standard थी तो वो उसे अपग्रेड करके IFRS को लेकर आए थे। सो कन्वर्जेंस का मतलब यही था कि आप अपने Accounting Standard बनाओगे और IFRS के जैसे बनाओगे। सो देखिए इंडियन ए एस यानी कि Ind AS जिसे हम कहते हैं, इसे ए एस बी ने बनाया और IFRS को आई ए एस बी ने बनाया। सो अब हमने IFRS को देखते हुए ही Ind AS बनाए। हमने ये कहा ना कि कन्वर्जेंस करना है, कन्वर्जेंस का मतलब जो सेम हमें उसी के तरीके के स्टैंडर्ड बनाने हैं। सो उसके कुछ बेनिफिट्स क्या हुए कन्वर्जेंस के, क्या बेनिफिट हमें हुए जब हमने IFRS को देखते ही Ind AS बनाए। तो सो देखिए क्या क्या बेनिफिट्स हमें कन्वर्जेंस से हुए। सबसे पहला जो हमें बेनिफिट हुआ था, benefits of convergence, सबसे पहला जो इकोनॉमी को क्या बेनिफिट हुए थे, इकोनॉमी को इंटरनेशनल बिजनेस प्रमोट हो रहा था। अब देखिए इंडिया के कंट्रीज़ और बाकी सारी कंट्रीज़ में सेम Accounting Standard को बन, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को बनाने का तरीका भी सेम है, उन्हें प्रेजेंटेशन भी सेम है, बिल्कुल जैसे बाहर के कंट्रीज़ में जो अकाउंट्स जिस तरीके से प्रिपेयर किए जाते हैं वैसा ही अब इंडिया में बढ़ रहे हैं। तो इससे क्या हुआ, इंटरनेशनल बिजनेस प्रमोट हुआ, increase flow foreign capital, foreign capital अब बाहर की कंट्रीज़ को इंडिया के लिए अलग से जो स्ट्रक्चर है फाइनेंशियल स्ट्रक्चर उसको समझने की नीड नहीं होगी। सो बाहर की कंट्रीज़ भी जो थी अट्रैक्ट होने लगी इंडिया की तरफ, तो इससे foreign capital I. This will help Indian economic growth. इससे जब फॉरेन कैपिटल आ रही है, बाहर की कंपनीज इंडिया में आएंगी तो ऑफकोर्स ग्रोथ तो होगी। Then employment also increase, जब कंपनी आएंगी तो एम्प्लॉयमेंट भी इंक्रीज हुआ। सो कन्वर्जेंस का इंडिया को इतने सारे बेनिफिट्स जो इकोनॉमी को मिले। नेक्स्ट देखिए कि इन्वेस्टर को क्या बेनिफिट हुआ। इन्वेस्टर को बेनिफिट हुआ कि उसे स्टैंडर्ड को पढ़ना था वो काफ़ी ईजी हो गया, नए उसे कंपेयर करना भी काफ़ी ईजी हो गया। Okay, then next helpful in decision making. Decision making customer investor के लिए बहुत ईजी हो गया करना, because अब वो अपनी इंडियन कंपनी के जो अकाउंट्स हैं उनको और बाहर के कंपनी के अकाउंट्स को वो ईजिली समझ सकता था। ठीक है, बेनिफिट्स टू इंडस्ट्री। अब किसी इंडस्ट्री को बेनिफिट क्या हुए, ईजीनेस हो गई एंट्री में। एक अगर कोई इंडस्ट्री है तो उसकी एंट्री ईजी हो गई। Easy settlement in various countries, बहुत सारी कंट्रीज़ में वो ईजिली काम कर सकती है। Earn by operating in different countries, different countries में वो ईजिली जो अपनी सब्सिडरीज है वो स्टेब्लिश कर सकती है। सो ये हुए आपके कन्वर्जेंस के बेनिफिट। बट अब एक क्वेश्चन यहाँ ये अराइज होता है कि IFRS को हमने एज इट इज़ क्यों नहीं अडॉप्ट किया, because IFRS को बहुत सारी कंपनीज ने एज इट इज़ अडॉप्ट किया है। हमने इसलिए नहीं किया क्योंकि बाहर की कंट्रीज से जो हमारा स्ट्रक्चर है वो जो है वो काफ़ी डिफरेंट है। हमारी कंट्रीज़ के जो सेटअप हैं या जो रूल्स रेगुलेशंस है, हमारी इंडियन कंपनीज स्ट्रक्चर डिफरेंट है, इसलिए हमने जो थे उनकी तरह देखते हुए कुछ चेंजेस करके हमने अपने Ind AS को ले आए। सो ये हुआ कन्वर्जेंस का meaning.
सो फ्रेंड्स, अब उसके बाद जो नेक्स्ट आ जाते हैं कि कुछ चैलेंजेस से मैंने बताया कि हम ऑप्ट नहीं करें हमने एज IFRS को, तो वो क्यों, क्या रीज़न थी कि हमने अपनी स्टैंडर्ड बनाए, IFRS को डायरेक्टली हमने एज इट इज़ नहीं लिया। तो देखिए कुछ हमारी जो प्रिंसिपल्स ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है उसमें और IFRS में बहुत ज़्यादा डिफरेंस था, इसलिए नेक्स्ट चैलेंज क्या था, need training and education. Training and education की ज़रूरत पड़ती हमारे पूरे सिस्टम, जो भी पर्सनस काम कर रहे हैं, अकाउंटेंट्स है चाहे क्लर्क हैं और भी जो भी इस काम में है, सबको ट्रेनिंग एंड एजुकेशन की ज़रूरत पड़ती। लीगल कंसिडरेशन भी कुछ होता है, टैक्सेशन का इफेक्ट भी काफ़ी आ जाता है, ये भी एक चैलेंज है IFRS को इंडिया में नहीं लाने का। देन Financial Reporting सिस्टम, पूरे Financial Reporting सिस्टम को इसमें चेंज हमें करना पड़ता है, रिपोर्टिंग हमारी कम्प्लीटली जो थी IFRS के स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग चेंज हो जाती। सो फ्रेंड्स, ये था IFRS के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट कर देना। Till then stay tuned, thank you. Next time मिलेंगे एक न्यू टॉपिक के साथ।